Hello guys, welcome to a new vlog. इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं Punakha Dzong, जो कि Punakha सिटी में है, जिसे Bhutan की विंटर कैपिटल भी कहते हैं। थिम्फू से Punakha जा, जाते टाइम रास्ते में ये चेक पोस्ट लगेगा, जहाँ पे आपका Punakha डिस्ट्रिक्ट का परमिट चेक होता है। और ये परमिट हमने थिम्फू से निकाला था, जो कि फोबजिका और Punakha डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग से लेना पड़ता है। फुनसुलिंग से जो परमिट मिलता है वो सिर्फ Paro और थिम्फू दो ही डिस्ट्रिक्ट के लिए वैलिड रहता है। चेक पोस्ट के थोड़ा आगे आने के बाद हम पहुंचे Dochu La पास। Dochu La पास जो कि दिसंबर दो हज़ार तीन में हुए असम के अलगाववादी विद्रोह के साथ वॉर में शहीद हुए भूतनीज सोल्जर के मेमोरी में बनाया गया था। यहाँ पे एक सौ आठ स्तूपा, जिसे चौटन भी कहते हैं, तीन लेयर में बनाए हैं। पहले लेयर में पैंतालीस, दूसरे लेयर में छत्तीस और सबसे ऊपर वाली लेयर में सत्ताईस और टॉप पर ये मेन स्तूपा है। यहाँ से नीचे Punakha है और पूरे हिमालय का व्यू दिखता है। आज थोड़ा वेदर क्लाउडी था, नहीं तो यहाँ से हिमालय के बहुत सारे पीक्स दिखते हैं। और इस Dochu La पास की हाइट है तीन हज़ार एक सौ मीटर, यानी सत्रह हज़ार एक सौ सत्तर फीट के आसपास। यहाँ पे आप आधे से एक घंटे का टाइम स्पेंड कर सकते हैं और पूरे वैली का व्यू यहाँ से देख सकते हैं।
Punakha जाते टाइम हमें एकदम क्लियर वेदर मिला था, लेकिन रिटर्न जर्नी में भी हम यहाँ पे रुके थे, उस टाइम यहाँ पे पूरा फॉग था। इसके बाद सफ़र शुरू हुआ Punakha की ओर। जैसे जैसे हाइट कम होती गई वैसे वैसे टेम्परेचर बढ़ता गया और पूरी वैली उतर के हम नीचे पहुँचे Punakha. और ये है Punakha Dzong का एंट्रेंस, जो कि फोचू और मोचू दो रिवर के बीच में बसा है। और इसके एंट्री के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ का टिकट है, जिसमें गाइड भी इंक्लूड रहता है, जो आपको पूरे Dzong की हिस्ट्री डिटेल्स में एक्सप्लेन करते हैं। Punakha Dzong was first built in sixteen thirty seven और यहाँ पे अभी Punakha डिस्ट्रिक्ट का एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस है। Punakha Dzong एक Bhutan की सेकंड लार्जेस्ट और सेकंड ओल्डेस्ट Dzong है। एक्चुअली Punakha ही Bhutan की पहली कैपिटल थी, लेकिन इसे बाद में नाइनटीन फिफ्टी फाइव में thimphu शिफ्ट कर दिया, जो कि यहाँ से अराउंड सेवेंटी टू किलोमीटर्स की दूरी पे है। इस Dzong की डिज़ाइन और स्ट्रक्चर बाकी दूसरे सारे Dzong की तरह ही सिमिलर है, इसलिए आपको सारे Dzong देखने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ अगर आप Punakha Dzong देखेंगे वही बेटर है।
Dzong देखने के बाद हम निकले Suspension Bridge की तरफ, जो Punakha Dzong से वॉकिंग डिस्टेंस पे ही है। ये है वो Suspension Bridge जिसकी लेंथ करीब एक सौ सत्तर से एक सौ अस्सी मीटर है और नीचे वाली रिवर है वो है फोचू रिवर, जो Dzong के दोनों साइड रिवर है ना, फोचू और मोचू, उसमें से ये, ये रिवर है फोचू। और इसी रिवर में ही यहाँ पे आप रिवर राफ्टिंग भी कर सकते हैं, लेकिन हम आगे फोबजिका वैली में जाने वाले थे इसलिए हमने वो ऑप्शन नहीं लिया। पानी में देख भी सकते हैं कुछ लोग रिवर राफ्टिंग भी कर रहे हैं। Suspension Bridge देखने के बाद हम निकले फोबजिका वैली के लिए, जिसकी डिटेल आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगी। ये वीडियो का सफ़र यही तक था। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करें और अगले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएं।